नमस्कार स्वागत है आपका सर्माजी एडिकेसन में तो यहाँ पर आप देख रहे हैं क्रेस कोर्स फॉर सीटेट तो सीटेट का एक्जाम जो अभी आने वाला है इसके लिए हमने एक क्रेस कोर्स त्यार किया है तो यहाँ पर आप कम समय में बहुत सारी चीज़ों को सीख सकते हैं तो अभी मैं इस वीडियो में किवल सिक्षा मनुविग्यान और जो मनुविग्यान की कुछ सिद्धान्त हैं उनके बारे में डिसकस करूँ है तो आप इसको अगर ध्यान से देखेंगे तो आप काफी कुछ यहाँ पर कवर कर सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं तो यह जो बात कर रहे हैं से पहले हम सिक्षा मनुविग्यान की कर रहे हैं तो सतापदी पूर्व हम कह सकते हैं कि मनोविज्ञान को एक दर्सन सास्तर की साखा माना जाता था लेकिन अब यहां पर मनोविज्ञानिकों ने क्या करा कि इसको स्वतंतर रूप देने के लिए इसको परिवासित करना प्रारंब कर दिया तो अब साइकोलोजी की सब्द की जो है वो गैरेट के अनुसार अगर हम बात करें तो इसकी उत्पत्ती ग्रीक और जो लेटिन मासा है या फिर उस ग्रीक या लेटिन मासा जो होती है उसके दो सब्दों से हो यह एक है साइक और दूसरों है लोगो तो साइक और लोगो इन दोनों सब्दों से मिलकर बना और लोगों कार्थ यहां पर वताय जाता है अध्यन करना से तो आप समझ सकते हैं अगर दोनों को कंबाइंड किया जाएगा तो साइकोलोजी जो सब्द है उसका एक अध्यन करना ही साइकोलोजी कहलाता है तो आत्मा का अध्यन करना ही साइकोलोजी कहलाता है ऐसा सोलमी सतापदी में लगभग माना गया लेकिन सोलमी सतापदी के अंत तक इस जो साइकोलोजी जो है आत्मा का विज्ञान इसकी सपष्ट रूप से व्याख्या ना होने के कारण आत्मा सब्दे की सपष्ट रूप से व्याख्या इसमें नहीं हुई इसलिए सोलमी सताप के लखभग प्रारंभ में इटलि के जो मनोवच्जान एक पंपपनोजी और उनके कुछ सयोगी थे जए सब्हारा है उन्होंने इसा माना कि मनोवच्जान जो है मन मंन या मस्तिस्क का विग्यान है ठीक है तो पहले 카打 परिवासा को भी क्या कर दिया गया अठारमी सतापदी में लगभग अमानने कर दिया गया क्योंकि इसमें पूरा इसका जो अर्थ है वो एक अपून अर्थ निकल के आ रहा था कि मनों और मस्तिस का विज्ञान एक साइकोलोजी है तो इसको एक अपून अर्थ होने के कारण इसको भी अमानने कर दिया गया ठीक है इसके बाद 19 सतापदी में बिलियम बुंट बिलियम जेम्स और जेमसली चिचनर वाइपस इन सभी मनों वैज्ञानिकों ने इस साइकोलोजी को चेतना का विज्ञान माना तो अब यह चेतना का विज्ञान माना जाने लगा । बनमस्तिस का में तो इसके बाद हमने देखा लाइपस चेतना का विज्ञान करों तो अब साइक thief के नई परिवासा निकल के नहीं किसा निकल के आए और चेतना का विज्ञान है तो आप यहां पर यह जो 19 सतापदी में परिवांसा निकल किया थी इसको मानने ता दी जाने लगी लेकिन बीस्वी सतापदी में इस परिवांसा को भी अमान ने कर दिया गया अब यहां पर लगबग जो बिलियम मेट्डूगल थे उन्होंने अपनी पुस्तक आउट्लाइन जो साइक scenario की इसमें से चेतना सब्द की निंदा कियो है इसमें बताया की साइक blinking को है सब्सक्राइब है तो अब यहां पर हम बात करते तो बिलियम बुंट जो हैं वह जर्मनी के लिप्चिंग सहर में इसके बाद अगर हम बात करें तो वाट्सन का जो कथन है वो यह कहता है कि तुम मुझे एक बालक दो मैं उससे वो बनाना चाहता हूं जो बना सकता हूं जो मैं बनाना चाहता हूं तो यह काफी एक महतपूर्ण कथन यहां पर निगल के आता है कि वाट्सन ने इतनी बड़ी बात कह दी कि यहां पर आप अगर उसे कोई भी बालक देते हैं तो वो उसको अपने अनुसार उसको डाल सकता है तो ऐसे ही यहां पर विवाहर का विग्यान इसको नहीं माना गया क्योंकि विवाहर के दोरा यानि की जो बालक की परवरिवर्श जिस वातावरार ने हहोती है उसी वातारवणा की ऑन् की अनुसार वो स्वेहम का विवाहर कर लेता हूं। इसे तो व्योहार का विज्ञान माना गया, तो बुडवर्थ ने कहा कि मनुविज्ञान ने सरवर्थां अपनी आत्मा का त्याग किया, जैसे कि अपने डेफिनिशन पढ़ाता, कि इससे पहले मनुविज्ञान को आत्मा का विज्ञान का गया और उसके बाद मनमस्तिस का सुईकर करता है दो इसका मतलब बुडवर्थ ने इसकी एक बारे में पूरा पूरा जो सुरू से लेकि अब तक का मनोविग्यान का परिमासा निकल के आए थी उसको एक अपने कतन में समलित कर दिया गा वहो कतन यह था कि कि यह statement किसने कहे थे तो यह कफन कुन किन के हैं तो यहां पर समझसक्ते हैं ठीक है इसक doughnut के लियूओ इसके बहुत ँसार जो बात कि गई TO मैचुद्यूव ने इस जैसा कि अभ वनोविग्याद की थी कि मनोव sĩथाः जो को Alec when instrument on the brain that I couldn't but निश्चत सकारात्माग धनात्माग विग्ञ्णान है यह वाट्स ने अपने कतन में समलित क्या थे तो मनुम्मक गयान क्या है विवहर का सुद्ध निश्चत-धकारात्माग-धनात्मागध इसके बाद मन के अनुसार मन एक मनुविग्यानिक इनके अनुसार आदनिक मनविग्यान का जो संबन्द है वो विअग्यानिक खोसे है तो इनकी अनुसार भी मनोविग्यान की एक अलग डेफिनेशन दी गई, इसके बाद इसकीनर की अनुसार जो डेफिनेशन एक और निकल क्या ही हुआ ही है, कि सिक्षा मनोविग्यान अध्यापकों की त्यारी की आधार सिला है, ठीक है, तो सिक्षा मनोविग्यान जो है वो रियोगात्मक मनोविग्यान, समाज मनोविग्यान, और द्योगिक मनोविग्यान, फिर बाल मनोविग्यान और बाल विकास जो आता है, जिसमें हम बालकों की जन्व से लेके और प्रोडावस्ता की बात करते हैं, तो ये बाल विकास इसमें आ जाता है, उसके बाद किसोर मनो मनुविज्यान आता है किसमें हम किसोरावस्ता के बारे में अध्यन करते हैं प्रोड मनुविज्यान आता है विकासात्मक निदानात्मक अप्चारात्मक और क्लेनिक मनुविज्यान जिसको बोलते हैं उसके परा मेरे मनुविज्यानिक आता है जिसको आधनिक साखा बोले आता है उसके आध पसु मनुविज्यान आता है और फिर सिक्षा मनुविज्यान आता है जिसके बारे में हम इसमें पढ़ रहे हैं ठीक है तो यह 14 इसकी साखाएं हैं ए करके सब्सक्राइब है। तो इसका जो सरपृफ्टम करने चालता है आप इसको कर सकते विलियम जेम्स ने दर्सन सास्तर से मनोविग्यान का मुक्त कराया तो मनोविग्यान का जो मुक्ती करण है वो विलियम जेम्स को जाता है इससे दर्सन सास्तर से पहले क्योंकि दर्सन सास्तर की एक साखा माना जाता था इसे तो लेकिन विलियम जेम्स ने इसको दर्सन सास्ते से अलग बताया, ठीक है, तो इसका सरे किस हो जाता है, विलियम जेम्स हो जाता है, इसके बाद अमेरिका में मनुविग्यान के जनक विलियम जेम्स ही हैं, और मनुविग्यान की साखा, सिक्षा मनुविग्यान की उत्पत् वो 19 वी इस्वी वह मानी आती है इसको भी आम नोट कर सकते हैं इसके बाद में थांडाइक जड टर्मन फ्रोविल हरवन और अधी जितनी मनुविग्यानिक उनके प्रियासों से उनीस सो बीस में शिक्षा मनुविग्यान को इस्पष्ट शुरूप प्राप्थ हुआ है इस से पहले इसपष्ट था इसकी नहीं थी जiasकी मैंने बढ़ा था कि सताप्धी सचिका canadra सिक्ष्षी की सते हैं इसको इसको overdose से आघ्यान का विग्या रहर माना जाया था लेकिन उसके बाद भियोः का विख्यान माना जाने लगा तो उस पिछतर जो थी वह उनिस सो बीसने लगभग उसको मिली थी तो सरपरतम सेक्षिक मनोवग्यानिक जो थांडाइक है उनको माना जाता है तो सेक्षिक मनोवग्यानिक जो है वो थांडाइक है इन्होंने अपना प्रियोग किया था वो बिल्ली पर किया था सबसे पहला प्रियोग इन्होंने बिल्ली पर किया कि सिक्षा संस्कृत के सिक्षधातू से बनाएं तो एमेल एक रूसों की पुस्तक है और इन्होंने अपनी पुस्तक में बताया है कि सिक्षा संस्कृत के सिक्षधातू से बनी है इसके बाद रूसों के अनुसार अगर हम बात करें और वरणन और करता है तो यहाँ पर सिक्षा मनुबिज्ञान जन्म से ब्रद्धावस्ता तक के व्यक्ती के सीखनी के अनुभव का वरणन और व्याख्या करता है ये क्रो एंड को के अनुसार इसका कथन है ये जैसा कि मैंने को बलता है उद्दीपक अनुक्रिया सिधान तो उद्दीपक अनुक्रिया सिधान इन्हों ने दिया था ठीक है आफ दियान रखेंगी अभी। फूच्छ न्यूंद कि उप्रोवेल ने बताया कि इसके द्वारा एक बालत अपनी जन्मजाद सक्तियों का विकास करता है तो काफ़ी इंपर्डेंट है शेक्षा मन विग्ज्यान सेक्षणिक प्रस्तुतियों का जिर से अध्यान है तो विसके इसके बाद एईूकेशन जो है उटकेशन सब्द जो है वो लेंटिन मासा के दो सबदों से मिलका बढ़ाना है और एDUKIER और EG Emily तो एजुकेर और EGenkoर जो है वो दोनों यहाँ पर दोनों का आर्थ जो है वह अललग है एजुकेर का का अध्यान करके उसमें परिवर्तन या परिमार्जन करना ही क्या है सिक्षा मनोविज्ञान है आगे हम बात करते हैं कि सिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति कैसी है तो सिक्षा मनोविज्ञान की प्रकृति वैज्ञानिक है इसमें नियम वा सिद्दांत का प्रयोग किया ज स्किर्फरमक चोस्जाराइब करता है और शिख्षा हम अनोब यान तो यह इसक क्रक्रतीन के चॉछ चाहए चाने कि प्रकृता मनविग्यान की प्रकृति इन से नहीं है इन में से कौन सी है इस टाइब कोशन आ सकते हैं तो इसको ध्यान से देखेंगे आप इसके बाद सिक्षक के लिए उपयोगिता क्या है तो स्वयम को पैचानने में सायक ये सिक्षा मनवगियान किया एक उपयोगिता है तो इससे क्या होता है कि सिक्षक स्वयम को पैचानने में अपना सायक होता है इसके बालक को पैचानने में सायता मिलती है इससे सिक्षक के द्रिश्टी कोण को उननत वभ्यापक बनाने में भ इसी तरीके से बालकों के प्रति प्रेम, सान, उतिवा, समद्रशी, भाव, अपनाने में सायक, बालकों के चाहूं की विकास के लिए उचित, सिक्षक, विधियां अपनाने में सायक, और बालकों को अविप्रेरित करते हुए उनमें रुची जागरित करना, ये भी क्या है तो ये अधिगम क्या है, तो अधिगम की कुछ विसेस्ता हैं आपर बताएगे हैं इनको आप ध्यान से सुन लेंगे, तो अधिगम जीवन परियंथ चलता रहता है, ये उद्धिस सिपुर्ण है और अधिगम विकास है, अधिगम अनकूलन है, सार भौमिक है, विवेक पूर होता है निरंतर होता है और खूज करना ही अधिगम है तो यह सब अभी इसकी विशेस्ताई हैं औक के इसके बाद हम बात करेंगे तो अधिकम को प्रभावित करने वाले कुछ से पहले आता है तो बातावरान अधिकम को बहुत ज्यादा प्रभावित करता है क्योंकि आपको अगर learning करनी है सीखना है तो सीखने के लिए आपका जो माहल है वातावरण है वह विल्कुल परिसुद दोना चाहिए तो इससे ही इसका वातावरण का बहुत बड़ा प्रभावरण परता है तो एक तो प्रभावित करने वाला कारक है वातावरण दूसरा पर द्यापकवा सीखने की प्रक्रिया नवा सीखने की विधी और दस्मा यहां पर आता है संपूर्ण परिस्थति तो यह कुछ इसमें बात आती है अधिगम को प्रवावित करने वाले कारक्की ठीक है तो आप इसको ध्यान से नोट कर लेंगे तो इसके बाद कुछ नियम बत काइब मों का कार्य अधिक σंतोज जनक होताए है तो राइवरन ने वे बताया था तो राइवरन ने अपना जो कथन दिया वह यह दिया कि अधी सीखने का वीडियो में कुछ नियमों का प्रयोग के जाता है तो इसके बाद थांडाइक नियमर ने इन्हें है और वस Raham को सिखने से प्रमुख और सायक नियम से जिन प्रमुकस नियमर में उन यह परिया नियम से प्लेंडरे को करने के लिए व्यक्तिति नह procs से कर पाएगा और तत्काल करदेगा जैसे कि उधारन के लिए आप कह सकते हैं कि गुड़े को अगर पानी के तालाब तक ले जाया जाता है तो उसको आप आसानी से ले आ सकते हैं लेकिन उसे बिभस नी कि पानी पीने के लिए बाद दे नहीं कर सकते क्योंकि गुड़ा पानी पीने के लिए तपर नहीं है थिक है तो हम उसे ल प्यूपक का यन नियम पहला आता है तो यदि कोई कारे पहले से किया हुआ है और जब उसको दोबारा किया जाता है तो वह हमारे मस्तिस्क में पुना आ जाता है अर्थात इस्थाई हो जाता है तो यह अभ्यास से होता है और अभ्यास करने से बहुत जल्दी सी और हमेशा के लिए वो हमारे दिमाग में मनमस्तिस में रहता है इसके बाद दूसरा आता है अनुप्योग का नियम तो अनुप्योग का नियम यह क्या है कि यदि किये हुए कारे को पुना नहीं करते है तो हमारा मस्तिस के क्या करता है उसे भुला देता है तो ये अनुप्योग का नियम है कि अगर आप किसी भी चीज़ को दोराते नहीं तो ये आपका जो मस्तिस्क है उसको भुला देता है तो ये अनुप्योग का नियम क्यालाता है इसके बाद तीसरा नियम जो आता है वो है प्रमुक नियम में प्रभाव या संतोस या संतोस का नियम तो यदि किसी कारे को करने पर हमें संतोस प्राप्त होता है तो हम उस कारे को दोबारा करेंगे और यदि हमें उस कारे को करने में असंतोस प्राप्त होता है तो हम उस कारे को दुबारा नहीं करेंगे तो यह प्रोहाव संतोस और असंतोस का नियम कहलाता है अगला यहाँ पर देख लेते हैं गौड और सायक नियम कुछ तो गौड नियम जो है सायख नियम जो है उसमें पहला आता है यहांपर बहु पृतिक्रिया का नियम तो बहु पृतिक्रिया का नियम क्या है कि कोई नया कारे करने के लिए कोई कई परकार की पृतिक्रियाओं को अपनाया जाता है तथा उसमें से सही पृतिक्रिया का पता लगा कर वह इसमें काम लेता है तो ये बहुपृतिक्रिया का नियम कहलाता है उसके बाद आता है मनोबृत्ति का नियम तो किसी कारे को जिस मनोबृत्ति या मन या महनस से किया जाता है वैसी ही सफलता मिलती है तो ये मनोबृत्ती का नियम कहलाता है, इसके बाद आता है आंसिक क्रिया का नियम, तो किसी कारे को छोटे छोटे भागों में बाट कर किया जाता है, तो उस कारे में सफलता अधिक मिलती है, जैसे कि सचिन तेंद्रुकर की बात हम कर लेते हैं, तो ये आंसिक क्रिया का निय परिवर्तन का नियम यह कहता है कि क्रिया का रूप तो वही रखा जाता है लेकिन परिस्तिती में परिवर्तन कर दिया जाता है जैसे कि पावला का कुत्ता वाला जो नियम था तो पावला का कुत्ता जो है उसमें उन्होंने कुत्ते को तो बदल दिया लेकिन परिस्तिती वही रही तो इसमें यह प्रोठी चीए गया था जो की बिली पर यहां पर प्रियोक किया था जो की पर यहां पर प्रियोक किया था तो इंके ओपनाम के मारे में कापी पुछा जाता है तो प्रयासवात रोठी का सिद्धान्थ, प्रयत्नवावूल का सिद्धान्थ, अबृत्ती का सिद्धान्थ, उद्धीपा कनुक्रिया का सिद्धान्थ, एसार बॉंड का सिद्धान्थ, संबंधवाद का सिद्धान्थ, और अधिगम का बंध सिद्धान्थ, तो इनको हम और रेस्पॉंस का जो सिद्धान्त है वो एसर बॉंड का सिद्धान्त ये इसको बुला जाता है तो आप इसको ध्यान रखेंगे तो थांडाइक के जो सीखने के सिद्धान्त है उसका सुछ सेक्षिक मैक तो भी है तो इसको आप देख लेजिए एक बार तो बड़ेवा सास्त्र आधी विस्व के लिए उपयोगी है और अनुभब से लाब उठाने की शम्ता का विकास ये करता है तो यहां पर हमने काफी कुछ ये सीख लिया है तो थांडाइक का ये सिद्धान्त है ये काफी महत्तुपूर्ण है और दीपक अनुक्रिया का सिद्धान्त तो आ आप CTAT में अच्छा स्कूर कर सकते हैं, CTAT ही नहीं है, आप जितने भी TET के एक्जाम होते हैं, उसमें यहीं से कोशन्स बनते हैं, ठीक है, तो अगर आप यहाँ पर ध्यान से इसको देखेंगे, तो इससे आपको काफी जानकरी मिल जाएगी, तो अगर आपने अभी तक सरमा लोगों तक यह पहुंचे और इस वीडियो का उन्हें फायदा मिल सके, तो आगे हम इसमें और क्रेस कोर्स के अगले वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, हसते रहें, मुस्क्राते रहें, धन्यवाद.